नमस्कार भूमिज की चैन और लाइफ्स्टाल में आपका बहुत बद स्वागत है। आग में बनाओंगे ड्राइफूट लडू इसको सरदिया में बना सकते हैं और इसको एक महिने तक स्टोर करके खा सकते हैं क्योंकि यह सरदिया में बहुत अच्छा रहता है मारे सहत के लिए और बहुत सहत मन लडू है यह क्योंकि ड्राइफुट्स जो है सरदिया में ही खाया जाता है तो इसके लिए मैं ले रही हूँ 200 ग् जोड़ा क्रिश्पी हो जाए ऐसे हमें भूनना है अभी हमारा पादाम को हम अलग से निकाल लेंगे और इसमें डालेंगे काजू को भी ऐसे हम थोड़ा सा मुस्चर उणने तक भूनेंगे और इसमें में ले रहे हो अखरोट अखरोट भी मैंने अभी सभी ड्राइफ मैंने 200 ग्राम ही लिया है और इसको भी हम थोड़ा सा भून लेंगे मतलब इसका भी मुस्चर उणने तक नमी उणने तक इसको भून लेंगे तो अभी देखिए लगभग 2-3 मिलिटर लग जाएगा आपको अभी भूनने के बाद थोड़ा सा थना होने दीजिए उसके बा जार में डाल के ग्राइंड करेंगे तो उससे में आप लग एक से दो बागी जयाएंगे तो यह डरदरा पाउड़ बन जाता है और जो बद जाएगा मतलब बड़ा रह जाएगा इसको हम निकाल लेंगे और इसे हम रैंड करेंगे तुर इसका छानना वानना खुछ जरू तो इसको हमें पकाना है आभी मतलब पैस्ट बन गया है बढ़ देखिए और जीतना भी थोड़ा बहुत रहे हैं इसमें फिर से थोड़ा सा पाने डाल की इसमें डाल दे और इसको हमें पकाना है यह देखिंए इसका स्थ हेला लाइट दिखा है पकनी के बाद एक दम मतलब चॉकलेट जैसा कलर हो जाता है तो आपको हाई फ्लेम में या फिर मीडियम हाई फ्लेम में आपको पकाना है लगबग 5-7 मिनिट के लिए अभी 5-7 मिनिट हो चुका है मेरे पकाते हुए और इसका कलर भी देखिए चेंज हो चुका है पहले कितना लाइट लग रहा था अब गाढा अबहा प्रका हो गया है और इससे में आप ग्यास को बंद कर देए एक बार गाढा हो जाने के बाद और इसको अलग से में इंडिख्शन कोयर के ऊपर ही बना रही हूं आप चाहे तो इसको अलग रखके इसके बाद आप ड्राइफूट्स का जो पाउडर है इसमें मिला सकते हैं तो ध्यान रखे कि इस समय जो आपका ग्यास जला हुआ नहीं चाहिए बंद मेंने बंद कर दिया है तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी देखिए में मिक्स कर चुकी हूँ और इसमें हम डालेंगे लगवग हापक जैसा नारियल का बुरांदा मतलाव डेसिकेटेड़ कोकनट सुखे जो नारियल का पॉटर बिलता है यह मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा तो इसका जितना भी जो हमारा डेसिकेटेड नारियल है इसको डालने से इसमें जो खजूर का जितना भी मश्चर है था हमने जो पाने डाला था यह अबदर्ब कर लेगा और लडू बांगने के लिए जैसे एक डो हो जाएगा मतलब अच्छा हम लडू बांग सकते हैं तो अभी इस समय जो है लडू बांगने के लिए तयार हो गया है हमारा डो और इसे हम लडू बना लेंगे अगर तील का सुपर फ्री लडू कैसे बनाते हैं वह बला देखना चाहते हैं तो देश्विशन बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएगा वहां क्लिक करके देख सकते हैं तो देखे हमारा ड्राइफूट लडू जो है कितना अच्छा बनके रेडी हो गया है तो ऐसे ही मैं सा कर देंगे ताकि उपर जितना भी मस्चर है इसमें आ जाएगा और यह अब्जर्ब हो जाएगा और आपको सुखार जैसे मस्चर फ्री लडू मिलेगा अगर आपको वीडियो पच्छान आए तेक लाइक करें सब्स्राइब करके बैल आकन जरूर दबाएं